Hello everyone, welcome to Pimpalkar Academy और मैं हूँ Assistant Professor Rohini Pimpalkar. और आज इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Vision IAS से जुड़े हुए current affairs जो हमने political science से रिलेटेड लिए हुए हैं नवंबर महीने के। तो देखते हैं पहली पॉलिटिकल न्यूज़। तो right to recall से रिलेटेड न्यूज़ है हमारी। रिसेंटली हरियाणा असेंबली ने पास किया हुआ है Haryana Panchayat Raj bill, second amendment की है उन्होंने 2020 में, which provides the right to recall members of Panchayati Raj Institute. तो पंचायत राज में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है right to recall को, तो उसमें और ज़्यादा पढ़ेंगे। Right to recall is an process whereby the electorate, मतलब होता है हमारे voters, has the power to remove the elector elected officials before the expiry of their term. It is an example of instrument of direct democracy. तो क्या हो जाएगा right to recall में क्या होता है, जो हमारे इलेक्टोरेट्स होते हैं मतलब वोटर्स होंगे, वो क्या करेंगे, हमारे जो इलेक्टेड ऑफिसर्स है मतलब हमारे रिप्रेजेंटेटिव है, इन लोगों को फाइव इयर्स की उनकी टर्म्स कंप्लीट होने के पहले ही अपनी पोस्ट से निकाल देंगे। इस तरीके की बात की बात right to recall में होती है। Bill allows the recall of village sarpanchas and members of block level, district level, panchayats if they fail to perform. अगर हमारे रिप्रेजेंटेटिव चाहे वो डिस्ट्रिक्ट लेवल के हो, ब्लॉक लेवल के हो या फिर हो वो ग्राम लेवल के, अगर उन्होंने अच्छे से परफॉर्म नहीं किया तो वो क्या करेंगे, इन तीनों में से किसी भी जो भी रिप्रेजेंटेटिव है उन लोगों को वो रिमूव कर सकते हैं उनकी पोस्ट से। तो बलवंत राय मेहता समिति ने कहा था कि थ्री टीयर्स गवर्नमेंट होनी चाहिए पंचायत राज में। तो हरियाणा में भी थ्री टीयर्स है, महाराष्ट्र में भी थ्री टीयर्स है, बट जैसे कि पश्चिम बंगाल हो गया वहाँ पे फोर टीयर्स है, ओके, पंचायत राज के। तो तीनों स्तर पे लागू होने वाला है। तो देखते हैं इसमें और ज़्यादा कुछ क्या है। To recall 50% members of a ward और Gram Sabha have to give in writing that they want to initiate proceeding. अभी देखो अगर ये प्रोसेस स्टार्ट करनी है तो 50% जो मेंबर्स है, स्पेशल जो वोटर्स है, वो राइटिंग में देंगे कि नहीं हमें ये right to recall की प्रोसेस स्टार्ट करनी है। तो 50% वोटर्स की राइटिंग में चाहिए। This will be followed by a secret ballot in which their recall, recall will require two-thirds members voters against them. अगर एक बार ऐसा right to recall का प्रोसेस स्टार्ट हो गया तो फिर से वोटिंग होगी सीक्रेटली, और फिर टू थर्ड मेजॉरिटी से अगर उसके कैंडिडेट के खिलाफ फिर से अगर right to recall पास हो जाता है तो ऑब्वियसली जो भी हमारा रिप्रेजेंटेटिव रहेगा उसको फिर से वापस बुला लिया जाएगा और फिर से इलेक्शंस हो गए और जो नए वो नया जो रिप्रेजेंटेटिव है उनको ये लोग चुनेंगे। तो इस तरीके की प्रोसेस होती है right to recall में। तो देखते हैं इसके फ़ायदे क्या हैं।
ऑब्वियसली इससे क्या होगा, ensure greater accountability in the political system as the electorate retains control over those legislatures who are underperforming or are misusing their office for their selfish gain. तो ऐसे में बहुत ज़्यादा जवाबदेही उन लोगों की बढ़ जाएंगी क्योंकि इलेक्टोरेट क्या करेंगे, उनके ऊपर कंट्रोल रखेंगे, तो वो अंडर परफॉर्मिंग कर रहे हैं या फिर मिसयूज़ कर रहे होंगे, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा लोगों का कंट्रोल रहेगा, इस वजह से अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी right to recall की वजह से। Lack of competence and ethics in representatives. Call for a mechanism which vests in people the control over such unworthy representatives who have failed to secure the best interest of their electorates. तो ऐसे में क्या हो जाएगा कि जो भी लोग अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, अक्षम है अपनी पोस्ट, अपनी जिस जगह पे वो लोग चुने हैं अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं और लोगों के इंटरेस्ट को वो अच्छे से देख नहीं रहे, तो ऐसे सभी लोगों के ऊपर क्या हो जाएगा, अच्छे से लोगों का कंट्रोल हो जाएगा। Check corruption as well as the criminalization of politics by deterring candidates from spending crores of money in campaigning for the elections because they will always have a fear of being recalled. तो ऐसे में जो करप्शन है, बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स क्या करते हैं, स्पेंडिंग करते हैं इलेक्शन के प्रचार के दौरान, तो क्या हो जाएगा इलेक्शन जीतने के लिए वगैरह। तो ऐसे लोगों को फाइव इयर्स की जो गारंटी मिलती थी ना पहले, वो तो अभी बिल्कुल भी बंद हो जाएंगी, तो ये कभी भी निकाल दिए जा सकते। तो ऐसे में जो चुनाव में बहुत ज़्यादा खर्चे होते थे वो बहुत ही कम होने लगेंगे, इस तरीके की बात हो रही है, और करप्शन भी इससे कम हो जाएगा और क्रिमिनलाइजेशन भी कम होने की बात की जा रही है। Logic and justice, as it will provide an option to correct wrong decisions without having to wait the for, for the five next five years. तो इसमें हमारा जो एक बार हमने गलत कैंडिडेट अगर चुन लिया तो क्या होता था, पहले फाइव ईयर तो उसको झेलना ही पड़ता था हमारी गवर्नमेंट के किसी भी रिप्रेजेंटेटिव को, चाहे वो गलत हो। लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा, हमको अपने जो रॉन्ग डिसीजंस हैं उसको करेक्ट करने का मौका दिया जाएगा, फाइव इयर्स की राह देखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब ये जितना सिंपल लगता है उतना सिंपल है भी नहीं, क्योंकि इसमें बहुत सारे लिमिटेशंस है, कॉम्प्लिकेशंस हैं, प्रॉब्लम आने वाले हैं। तो इससे क्या हो जाएगा, destabilize the government, it might lead to destabilization as wherever there is discontent people will start recalling. अगर इस तरीके से अगर रिकॉलिंग स्टार्ट हो गई तो वहाँ की जो पोस्ट होंगी उस रिप्रेजेंटेटिव की गवर्नमेंट में वो खाली हो जाएंगी। तो इस वजह से क्या होगा, जो गवर्नमेंट होगी वो बहुत ज़्यादा अस्थिर हो जाएंगी। ओके, तो उनके काम में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होगा। Election fatigue, by recalling or rejecting the candidates and having another elections may cause election fatigue or lower voter turnout. तो इससे क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा जो इलेक्शन कंडक्ट करवाते हो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, बार-बार इलेक्शंस होंगे और साथ ही साथ जो वोटर्स हैं इनका भी इंटरेस्ट काफ़ी कम हो जाएगा वोटिंग को लेकर।
Political tool, it could be misused by special interest group with money power and genuine politicians may become victim of this power. तो इसे एज अ पॉलिटिकल टूल भी यूज़ किया जा सकता है right to recall को, क्योंकि बहुत से ऐसे पॉलिटिशियन मतलब, अ, रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, इन्हें ऐसी पॉलिसीज़ लेकर आनी पड़ती है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ग्रुप्स है उस एरिया के। तो ऐसे लोगों के खिलाफ जब वो काम करने की कोशिश करेगा तो ऐसे ग्रुप्स एकत्रित होकर उसके खिलाफ right to recall कर लेकर आ सकते हैं। ओके, और साथ ही साथ में तो ऐसे जो अच्छे पॉलिटिशियंस हैं तो उनके खिलाफ ये जो right to recall है ये बहुत जल्दी आ सकता है और उसको पास करवा के बेचारे अच्छे जो भी रिप्रेजेंटेटिव को उसकी टर्म से कम कर सा-, करवा सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा लिमिटेशंस हो गया। Independence of representative, it would inevitably discourage representatives from using their own judgment and coming up with tough but unpopular stand rather than the popularist one. तो जो भी रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उन्हें कई बार ऐसी पॉलिसीज़ लेकर आनी पड़ती है जो लोगों को पसंद नहीं है लेकिन लोगों की भलाई के लिए है। तो ऐसे में क्या हो जाएगा, क्योंकि लोगों को पसंद नहीं है तो लोग उनके खिलाफ right to recall लेकर आ सकते हैं। तो ठीक, तो ऐसे में वो जो रिप्रेजेंटेटिव है उसको अगर फाइव ईयर तक अगर बने रहना है तो उसको ऐसी पॉलिसीज़ लेकर आनी पड़ेंगी जो लोगों को पसंद है, न कि लोगों की भलाई के लिए हो। तो ये बहुत बड़े डिसएडवांटेज हो जाता है, अ, किसी भी स्टेट के लिए और उसके वेलफेयर या फिर डेवलपमेंट के लिए। Viability of the process, it would require a minimum percentage of the electorate to sign the petition for effectuating a recall, the verification and authentic-, author-, authenticity of those signatures, verifications to see whether those signatures were given with free consent or under coercion, etc. तो जिस ऑथेंटिसिटी की बात करी जा रही है तो वहाँ पे तो वो बहुत ही मुश्किल हो जाता है, जितने भी सिग्नेचर्स है वो वाकई में, अ, ऑथेंटिक है भी या नहीं, इस बात को प्रूव करना, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक इशू हो जाता है right to recall को लेकर। Increase expenditure, the conduct of a by election would further require a lots of resources including financial resources, manpower, time etcetera. ऐसे में क्या हो जाएगा, अगर बार-बार इलेक्शंस होंगे तो क्या होगा कि बहुत ज़्यादा इलेक्शन के लिए खर्च करना पड़ेगा। तो एक तरफ कैसे तो हम खर्च बचाने की बात कर रहे हैं कैंडिडेट्स के द्वारा, और एक तरफ बार-बार इलेक्शन लेके खर्च बढ़ाने की भी बात हो रही है, तो ये थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्टरी हो जाता है। तो ये सारी लिमिटेशंस हो गई right to recall को लेकर। तो इससे क्या हो जाएगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ फ़ायदे और नुकसान होंगे, तो इसमें politics scenario बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगा।
और बहुत से चैलेंजेस हमारे सामने आएंगे तो वो सब देख लेते हैं। Enhancing political awareness, main focus should be on enhancing the political awareness of masses by various means possible and और ensuring a better turn out for of voters in the elections respectively. तो क्या हो जाएगा, क्योंकि हमको फाइव इयर्स तक किसी रिप्रेजेंटेटिव को, चाहे वो अच्छा हो गलत हो, झेलने की ज़रूरत नहीं है। तो हम हमेशा से ध्यान रखेंगे कि हमारा जो रिप्रेजेंटेटिव है वो अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो लोगों की बहुत ज़्यादा जागरूकता बढ़ जाएंगी तो politics इश्यूज़ में। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। Proper scrutiny, a recall should be carried only after conducting proper judiciary scrutiny on certain specific grounds and not on vague और एम्बिशियस ग्राउंड। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि जो भी पिटिशंस आ रही है आपके सामने कि नहीं, आप क्या करो, right to recall को लेकर आओ किसी भी कैंडिडेट के खिलाफ, तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा ये देखना कि वाकई में उसकी प्रॉपरली स्क्रूटिनी हो रही है, साथ ही साथ में वो जो जिस ग्राउंड पे किसी रिप्रेजेंटेटिव के खिलाफ, अ, जो right to recall की बात की जा रही है आया है, तो वो सही ग्राउंड पे है या नहीं, ये भी देखना बहुत ही दिलचस्प बात हो जाएंगी इंडियन politics में। साथ ही साथ में strong deterrence, recalled representatives must be debarred from a contesting by the by elections held thereafter, otherwise all the money, manpower, time etcetera in conducting in the recall would go in vain. अगर देखिए ये सुनिश्चित करना बहुत ज़रूरी है कि किसी रिप्रेजेंटेटिव के खिलाफ एक बार अगर right to recall पास हो गया, फिर से बाई इलेक्शंस होंगे, तो ऐसे रिप्रेजेंटेटिव को जो ऑलरेडी रिजेक्ट होके आया है तो इसको बा-, फिर से इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने देना है नहीं देना है, तो उसको किस तरीके से हम पार्टिसिपेशन नहीं करने देंगे, तो ये भी बात बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। नहीं तो क्या हो जाएगा, हम उसको फिर से इलेक्शन लड़ने का मौका देंगे तो ये जितनी भी प्रोसेस है वो पूरी टाइम वेस्ट हो जाएंगी उसमें। ओके, तो बिल्कुल मीनिंगलेस प्रोसेस हो जाएंगे अगर उसको, उस कैंडिडेट को फिर से मौका देंगे तो। तो इस तरीके की बात है। Strengthening existing mechanism, there are already in existence various neglected pre-elections measures which aims to ensure accountability, such as provisions related to disqualification and expulsions of members and existing vigilance bodies to check corruption etc. तो क्या है हमारे इंडिया में, क्या है ऑलरेडी प्री इलेक्शन, मतलब इलेक्शन होने के पहले बहुत सारे मतलब, अ, जैसे कोड ऑफ कंडक्ट है या फिर, अ, उनकी क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन ऑलरेडी ठहरा दी गई है, लेकिन फिर भी मैकेनिज्म में पहले ही इलेक्शन के पहले वाली के ऊपर बहुत ज़्यादा क्या है कंट्रोल है। लेकिन इलेक्शन के बाद क्या, एक बार पाँच साल के लिए चुन लिया गया, तो चुन लिया गया। तो ऐसे में इलेक्शन होने के बाद भी उनके ऊपर कंट्रोल रखने की बात की जा रही है। तो इससे क्या हो जाएगा, जो एग्जिस्टेंस जो मैकेनिज्म है इंडिया में आ, तो पॉलिटिकल सिचुएशन में बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगा, हमारी जो गवर्नमेंट है वो बहुत ही अच्छे से काम करेगी, हमारे रिप्रेजेंटेटिव वगैरह। तो इस तरीके से अच्छी बात निकल कर आने वाली है और कुछ इसके डिसएडवांटेजेस भी है। तो आज हमने इस वीडियो लेक्चर्स में देखे हैं कि हमारे जो right to recall से रिलेटेड है, इसमें बात की हुई Haryana government से आया हुआ असेंबली ने पास किया हुआ है, फिफ्टी परसेंट वोटर्स इसके अगर कहते हैं कि राइटिंग में देते हैं कि स्टार्ट करना है रिकॉल तो स्टार्ट करेंगे पंचायत राज में। अगर फिर टू थर्ड से अगर ये पास होता है तो ही क्या हो जाएगा, ये right to recall पास हो जाएगा उस कैंडिडेट के खिलाफ। तो इससे अकाउंटेबिलिटी बढ़ने वाली है और साथ ही साथ में कार्यक्षमता बढ़ जाएंगी और politics में वो करप्शन भी कम होगा। साथ ही साथ में फाइव ईयर की श्योरिटी बिल्कुल भी नहीं रहेंगी, गलत कैंडिडेट आया तो उसको निकाल दिया जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हम फिर से बात कर लेते हैं उसकी डिसएडवांटेजेस की। तो डिसएडवांटेजेस में आएगा कि जो गवर्नमेंट है वो बहुत ज़्यादा डिस्टेबलाइज हो जाएंगी, इलेक्शन जो पा जो कंडक्ट करवाते हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर्स पड़ने वाला है। इसको एज अ पॉलिटिकल टूल भी यूज़ किया जा सकता है अच्छे पॉलिटिशियंस के खिलाफ। साथ ही साथ में जो इंडिपेंडेंट जो रिप्रेजेंटेटिव है ऐसी पॉलिसीज़ को लेकर आएंगे जिससे लोगों को अच्छा लगे, ना कि लोगों का फ़ायदा हो। ओके, अगर वो अच्छाई के लिए फ़ायदे के लिए है किसी वीकर सेक्शन के खिलाफ, लेकिन बाकी के लोग अपोज में हैं, तो इस तरीके से कैंडिडेट काम नहीं कर पाएंगे। ओके, साथ ही इसमें जो वेरिफिकेशन है उन सिग्नेचर्स का, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक इशू है कि वो किस तरीके से वेरीफाई करेंगे वगैरह वगैरह। इसके साथ में इलेक्शंस का जो खर्चा है वो भी बढ़ने की बात हो रही है। अभी बात करते हैं कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी एक्चुअली है क्या, क्योंकि ये डायरेक्ट डेमोक्रेसी में आता है ना right to recall. तो देखते हैं एक तरफ देखिए डेमोक्रेसी के टू टाइप्स होते हैं, एक होती है डायरेक्ट डेमोक्रेसी और एक होती है इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। डायरेक्ट डेमोक्रेसी में क्या होता है कि जो भी हमारे वोटर्स हैं, ओके, तो यहाँ पे भी वोटर्स होते हैं, यहाँ पे भी वोटर्स होते हैं। डायरेक्ट डेमोक्रेसी और इनडायरेक्ट दोनों में वोटर्स होंगे। ये वोटर्स क्या करते हैं, डायरेक्ट डेमोक्रेसी में कोई भी पॉलिसी उसके ऊपर वोट कर सकते हैं, डायरेक्ट डेमोक्रेसी में वोटर्स वोट कर सकते हैं। लेकिन इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में क्या आता है, वोटर्स क्या करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, मतलब अपने पॉलिटिकल हेड को, ठीक है। और फिर ये जो पॉलिटिकल हेड है जो हमारे लोकसभा में बैठते हैं या फिर किसी पंचायत राज इंस्टीट्यूट में बैठते हैं या फिर किसी स्टेट असेंबलीज में बैठते हैं, तो ये लोग क्या करेंगे, ये वोट्स करते हैं किसी भी पॉलिसीज़ के ऊपर। ओके, मतलब ये वोटर वोटर इसको वोट करेंगे फिर इसको वोट करेंगे। तो यहाँ पे कहाँ ये वाले एक गैप हो गई और ये गैप, दो दो स्टेप्स आते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, एक ही स्टेप रहेंगी। इसको कहते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी। लोग अपने लिए पॉलिसी बनाते हैं और यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव हमारे लिए पॉलिसी बनाते हैं। ये हो गई इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी।
ठीक है, जो इंडिया में है और डायरेक्ट डेमोक्रेसी स्विट्जरलैंड में है। तो इसके कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, जैसे कि रेफरेंडम लेकर आ गए, सिटीजन इनिशिएटिव्स लेकर आ गए, प्लेबिसाइट होता है या फिर एजेंडा इनिशिएटिव्स। वैसे ये काम अगर आप पॉलिटिशियन, political science के स्टूडेंट है तो आपके लिए ये, आपको ये पता ही है और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। अगर आप political science के स्टूडेंट नहीं है तो आपके लिए ये सिर्फ ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो आप अपने हिसाब से इस न्यूज़ के जो भी इंपॉर्टेंस फैक्ट है वो इसको याद में रखिएगा। So thank you so much guys for watching this video.